आपने नितीश कुमार का जिक्र किया लेकिन अभी देखे क्या हो गया है कि महराष्ट में जो हुआ उसके वज़े से अब नितीश कुमार ने आपका साथ छोड़ दिया है यह पूरा जो मामला हुआ है उससे आपने यानि बीजेपी ने क्या सीख लिए सबसे बड़ा आरोप बीजेपी पर यह लगता है कि जब बीजेपी एक बड़ा पार्टनर बन जाती है किसी भी अलाइंस में बड़े भाई के रूप में चली जाती है तब छोटे भाई को दबाने की कोशिश करती है चोटे भाई की ग्रोथ कैसे ना हो उसकी कोशिश करती है आरोप आप पर क्या इसके आगे भी आपकी भोमिका इस तरीके से रहेगी कि उनको संभाल के काम करें कि नकीश गुमार और बिहार में, देखिए आप ये ध्यान में लीजिए कि हम दोनोंने सरी के सीटे लड़ाई, उन्होंने एक सो तेईस लड़ाई, हमने एक सो बाइस लड़ाई, और बाकी छोटे मित्रों को दी, हम लोग पचासी सीटों पर आये, वो बड़े भाई थे, हाँ जो चारीज, ब लड़ेते, बाउजूर उसके, क्योंकि वहाँ सारे निगोसेशन में मैं था, और उसके बाद मुझे आज भी वो पल्याद है, नितिज जी ने ये हमको कहा, मैं जूट में बोलूँगा, नितिज जी ने कहा, कि देखिए हमारे तो कम आये है, तो आप लोग फैसला कि आपको क्या करना है, उस समय मानने हमारे प्रधान मंत्री जी ने स्पष्ट रूप से कहा, नितिज जी को, कि देखिए नितिज जी, हमने मिलकर ये गोशना किये, कि आप हमारे मुझे मंत्री पत के उम्मीदवार होगे, हमने ये नहीं कहा कि जिसके ज़्यादा आएंगे उसकी होगी, आपके कम आएंगे, तो हमारा होगा, हमने जब ये गोशना कि, कि आप मुख्यमंत्री पत के उम्मीदवार हो, तब आपके कम आए या ज्यादा आए, मुख्यमंत्री आप ही बनेंगे, और नितिज जी को, हमने मुख्यमंत्री बनाया, अब देखिए, बिहार उनको जो सिटे मिली, वो सिटे मोदी जी के कारण मिली, मोदी जी का जो एक वहाँ पर उनके प्रताव एक सकारातमक्ता जो जो बिहार में ती, मैं खुद देखता था, कि गाओ गाओ में जाने के बाद लोग मोदी जी का नाम लेते थे, और एक मैं सामानता हूं कि बहुत एंटी इंकंबंसी नितिजी की पार्टी फेस कर रहे थी, लेकिन चुके मोदी जी के साथ वो थे, इसलिए वो इतनी सेटे उनको मिली, तो उनके धान में आया कि अब लोग धिरे-दिरे बिहार के बीजेपी के और शिफ्ट हो रहे हैं, तो बीजेपी को रोकने के लिए, वो आरजेडी के साथ चले गए, लेकिन बीजेपी रुके गी ने, मैं आज आपको बता देता हूं, बिहार में मैं रहकर आया हूं, आप देख लेना, बिहार में भारतिये जनता पारटी लोग सभा में चमतकार करेंगी, चमतकार.